पहले टाइम में आपने देखा होगा कि दीवारों की थिकनेस बहुत ही बड़ी होती थी और अब जैसे जैसे समय बीत रहा है उस तरह से दीवार की थिकनेस बहुत ही कम होती जा रही है, यानी कि दीवार की जो मोटाई है वो अब चार इंच तक आ चुकी है। अब दोस्तों ऐसी बात नहीं कि पहले टाइम में चार इंच की दीवारें नहीं बनाई जाती थी, बनाई जाती थी पर बहुत ही कम प्रमाण में बनाई जाती थी। पर आज की सिचुएशन में चार इंची के वॉल का प्रमाण जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। अब उसका प्रमाण क्यों बढ़ चुका है, इसके क्या फायदे हैं, तो ये जो चार इंची दीवार है दोस्तों, अगर आप अपने घर में बनवाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी चार इंची दीवार बहुत ही ज्यादा मजबूत बने, तो इसके लिए आपको कौन-कौन सी चीजें करनी है, उसके बाद में इस चार इंची वॉल के आपको क्या फायदे हैं, और तो और ये जो चार इंची वॉल होगी वो आपको कहां पर नहीं बनानी है, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इसीलिए दोस्तों ये जो पूरा वीडियो होगा इसमें आपको चार इंची वॉल के बारे में किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रहेगा। तो इस वजह से इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले जानेंगे हम दोस्तों को कैसे हम चार इंची दीवार को मजबूत बना सकते हैं। सबसे पहली चीज आ जाती है दोस्तों, वो होती है आपकी ब्रिक की क्वालिटी। पहली चीज आपकी ब्रिक की क्वालिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद में जो आप मोटर यानी कि जो मसाला बनाते हैं तो उसका प्रमाण आपको वन एस टू फाइव लेना है, यानी कि one part is cement and five part is sand. तो कुछ इस तरह से अगर आप मोटर बनाते हैं तो ये अच्छी बात हो जाती है। उसके बाद में जब भी आप वॉल बनाने को स्टार्ट करते हैं तो आपको इस चीज की तरफ ध्यान देना है कि एक साथ में आपको पूरी वॉल जो है उसे नहीं बनाना है, क्योंकि होता यह है दोस्तों अगर आप एक साथ में पूरी वॉल उठा देते हैं सात फीट तक या फिर दस फीट तक, ऐसे वक्त में शुरुआत में वॉल तो आपको सीधे दिखेगी, पर थोड़ी देर बाद जो है वॉल आपकी बेंड होने लगेगी, यानी कि एक साइड में जो है वो झुकने लगेगी, क्योंकि ये जो चार इंची दीवार होती है दोस्तों उसको साइड में इतना सपोर्ट नहीं होता, और तो और जो मोटर होता है वो गीला होता है, इस वजह से पूरी तरह से दीवार जो है वो सूखी हुई नहीं होती। नौ इंची या फिर छह इंची वॉल की तरह इसका नहीं होता। इस वजह से दोस्तों ये वॉल जो है एक साइड में झुकने लगती है, जिससे कि आगे चल के आपकी वॉल जो है वो बेंड दिखती है और कमजोर हो जाती है। इस वजह से आपको क्या करना है दोस्तों, पहले दिन तक जो है आपको आधी वॉल जो है उसे कंस्ट्रक्ट कर लेना है और काम खत्म होने तक आपको जो है उसके ऊपर कंक्रीट बेल्ट या फिर जिसे कोपिंग भी कहा जाता है या फिर साइड की भाषा में पाटली भी कहा जाता है, इसे आपको कास्ट करना है। अब इस पाटली की क्या जरूरत होती है, अब ये जो कोपिंग या फिर कंक्रीट बेल्ट है इसकी क्या जरूरत होती है, इसके बारे में हम जानेंगे। ये जो कंक्रीट बेल्ट होता है दोस्तों, अप्रोक्सीमेट आपको एक मीटर जब आपकी दीवार की हाइट हो जाती है उसके ऊपर आपको इस कंक्रीट बेल्ट को देना है। इसकी थिकनेस कम से कम आपको चार इंच तक रखनी है और इसके अंदर जो बार इस्तेमाल करेंगे आप वो आपको आठ एम एम तक इस्तेमाल करने हैं। अब ये जो कंक्रीट बेल्ट होता है ये आपकी दीवार के स्ट्रेंथ बढ़ाने में मदद करता है, और तो और दोस्तों ये जो कंक्रीट बेल्ट है ये आपकी दीवार में आने वाले क्रैक को भी अवॉइड करने का काम करता है, यानी कि कुल मिला के आपकी दीवार की स्ट्रेंथ बढ़ाने का काम और क्रैक को रिड्यूस करने का काम ये आपका कंक्रीट बेल्ट करता है। और अगर आपकी दीवार बहुत ही ज्यादा लंबी है, ऐसे वक्त में आपको जो है दो तीन लेयर बाद जहां पर आपका कॉलम आएगा वहां पर आपको बार जो है उन्हें प्रोवाइड करना है, जिससे कि अच्छा खासा बॉन्ड जो है इन दोनों में प्रोवाइड हो सके। और जहां पर आपके कॉलम और दीवार इन दोनों का ज्वाइंट आता है वहां पर आपको अच्छे से हैकिंग कर लेनी है। हैकिंग यानी कि जिसे टकाई भी कहा जाता है। उसके बाद में आपको सीमेंट स्लरी जो है उसे अप्लाई कर देना है और जहां पर दीवारें फ्लश है वहां पर आपको जो है चिकन मेश प्रोवाइड कर देनी है, जिससे कि वहाँ पर क्रैक न दिखाई दे। और ऐसे कॉलम और दीवार इन दोनों के ज्वाइंट के बीच में अगर आप गिट्टी भी लगाते हैं तो भी एक अच्छी बात हो जाती है। आगे चल के अगर हम बात करते हैं ज्वाइंट्स की, तो जो ज्वाइंट्स आते हैं दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से आने चाहिए, जैसे कि जैसे कि जो ज्वाइंट होते हैं दोस्तों एक के नीचे एक नहीं आने चाहिए, वो जिगजैग फॉर्म में जो है वो दिखने चाहिए। इससे होता यही कि आपकी दीवार की मजबूती तो बढ़ती है, साथ में ही आपके जो क्रैक्स है वो भी ज्यादा डेवलप नहीं होते। तो इस वजह से आपको जो है कुछ इस प्रकार से जो है वो बॉन्ड दे देने हैं। और ये जो दीवार बनती है इसमें आपको बहुत बार जो है आपके प्लम बॉब का यानी कि साहुल का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे कि आपकी दीवार की लाइन और लेंथ जो है वो सही से आए। अब जिस कंक्रीट बेल्ट के बारे में हमने बात की थी दोस्तों, तो ये कंक्रीट बेल्ट अगर आपकी फ्लाई ऐश की ब्रिक है, रेड ब्रिक है या फिर डबल एसी ब्लॉक है, इन तीनों में भी आपको जो है इसे प्रोवाइड करना पड़ता है। अब ये तो हो गई दोस्तों बातें जिससे कि आपको पता चला कि आपकी जो चार इंची वॉल है उसकी आप जो है स्ट्रेंथ किस तरह से बढ़ा सकते हैं। अब ये जो चार इंची वॉल है इसकी क्या क्या लिमिटेशंस आते हैं इसके बारे में हम देखेंगे। सबसे पहली चीज आ जाती है दोस्तों, ये जो चार इंची वॉल होती है इसे आपको एक्सटर्नल वॉल की तरह नहीं बनाना है, क्योंकि इसका सबसे मेन प्रॉब्लम ये होता है दोस्तों कि अगर आप एक्सटर्नल वॉल के लिए चार इंची वॉल का सिलेक्शन करते हैं तो ऐसे वक्त में जिस तरह से नौ इंची वॉल या फिर छह इंची वॉल मौसम की मार को सह सकती है, उस तरह से आपकी चार इंची वॉल जो है मौसम की मार को नहीं सह पाती। इस वजह से दोस्तों बरसात होने पर आपकी अंदरूनी दीवारें जो है वो भी गीली दिख सकती है। तो इस वजह से एक्सटर्नल के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप जो है छह इंची वॉल या फिर नौ इंची वॉल जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों लोड bearing स्ट्रक्चर के लिए आप चार इंची दीवार का इस्तेमाल बिल्कुल भी न करें, क्योंकि नौ इंची वॉल जितना लोड बेयर कर सकती है उतना लोड आपकी चार इंची वॉल बेयर नहीं कर सकती। तो इस वजह से आपको जो है लोड bearing स्ट्रक्चर में इसका इस्तेमाल नहीं करना है। और तो और आपकी पैरापेट वॉल होती है वहां पर कुछ लोग पैसे बचाने के चक्कर में चार इंची वॉल का इस्तेमाल करते हैं, तो ये भी बहुत गलत बात हो जाती है। आप जो है आपकी अगर पैरापेट वॉल है तो कम से कम आप जो है थिकनेस छह इंची तक रख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस चीज के बारे में पता चल गया होगा कि आपको चार इंची वॉल जो है उसे कहां पर नहीं देना है। और भी यहाँ पर स्ट्रेंथ के रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि आपको दीवार को क्यूरिंग कम से कम आठ से लेकर दस दिन तक करनी है। जितनी आप अच्छे से क्यूरिंग करेंगे उतनी दीवार की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ती जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों चार इंची के सबसे मेन एडवांटेज की। तो सबसे मेन एडवांटेज चार इंची वॉल का यही होता है कि इसको बनाने की लागत बहुत ही कम आती है अगर हम कंपेरिजन करेंगे नौ इंची वॉल से या फिर छह इंची वॉल से, तो ये इसका सबसे मेन एडवांटेज आ जाता है। और तो और इसे बनाने का टाइम पीरियड भी कम होता है। तो ये दो मेन एडवांटेज आ जाते हैं दोस्तों चार इंची वॉल के साथ। पर अगर हम बात करते हैं दोस्तों और भी लिमिटेशंस की, जैसे कि आपने देखा होगा चार इंची वॉल अगर सिंगल खड़ी है तो ऐसे वक्त में वो बहुत ही ज्यादा हिलती डुलती है, क्योंकि थोड़ा भी धक्का अगर उसे लगता है ऐसे वक्त में आपकी दीवार बहुत जल्दी गिर सकती है। अगर आपका आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर पहले कंप्लीट है ऐसे वक्त में ज्यादा दिक्कत नहीं आती, परंतु अगर आप पहले दीवारें बनाने के बाद कॉलम बनवाने वाले हो तो ऐसे वक्त में आपको जल्द से जल्द जो है आपके कॉलम जो है उन्हें कास्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इससे आपके दीवार और कॉलम इन दोनों के बीच में एक प्रॉपर बॉन्डिंग होती है और आपकी दीवार जो है ज्यादा हिलती डुलती नहीं। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप पहले दीवारें बनाते हैं उसके बाद में कॉलम बनाते हैं तो ऐसे वक्त में जब शटरिंग वर्क करते हैं तो जब आपकी हथौड़ी वगैरह चलती है ऐसे वक्त में आपकी चार इंची दीवार के जो बॉन्ड है दोस्तों वो भी ढीले हो जाते हैं, यानी कि ईंटें जो है डायरेक्टली ढीली हो जाती है। तो वहां पर आपको बहुत ही ज्यादा ध्यानपूर्वक काम करना पड़ता है। और तो और वही प्रॉब्लम होता है दोस्तों जब आपकी इलेक्ट्रिक फिटिंग्स जब आप करते हैं ऐसे वक्त में जब ब्रेकर चलता है तो वहां पर जॉइंट जो है बहुत ज्यादा ढीले हो जाते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें होती है दोस्तों जिनकी तरफ आपको चार इंची वॉल बनाते समय ध्यान रखना पड़ता है। वैसे भी दोस्तों जैसे जैसा टाइम बीतता जाएगा उस तरह से जो है नौ इंची वॉल का जो है इस्तेमाल कम होता जा रहा है और चार इंची वॉल का जो है इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। और अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि छह इंची वॉल के लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए या फिर सेपरेट वीडियो चाहते हैं छह इंची वॉल पर या फिर नौ इंची वॉल पर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और आपके भी कोई सवाल हो इसके रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो जरूर इसे शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।